सब्सक्राइब काफी जादा इंट्रेस्टिंग होने वाले और काफी जादा डिफरेंट होने वाले गाइज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाल हो कि आप कोई भी बेक्राउंड कैसे हटा सकते कोई भी इमेच से आप बताने वाला हूं मैं वेपसाइट बताने वाला हूं बिल्कुली फ्री एकडम फ्री में आपको फ्री में बैक्ग्राउंड चेंज करके बताएगे बहुत कम लोगों को पता है ऐसा है ऐसी ट्रिक्स इस चले फटा फट मैं वेबसाइट पर चले जाते हैं अपना कोई भी ब्राउजर खोलने आपको यहां पर फोड़ा एला आगाइज तो आप रिमूव.bg भी लिखेंगे तो चलेगा गाइस हाँ यहां पर आप देख सकते कुछ ऐसा इंटर फ्रेज है इस वेबसाइट का आप आप यहां पर टुटोरियल भी ले सकते गाइस और बहुत सारे दूसरे दूसरे एप्स में आप इसकी बैक्राउंड अटाके इमे आपको यह बैक्राउंड अटाके देगा तो आपको एक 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 जामपल भी बता देता हूं गाइस मैं अपने खुद से इमेज लोंगा आप एक इमेज सिलेक कर लेता हूं और आप देख सकते हैं कैसे यह विजिन चेकेंड में बैक्राउंड अटाके दिखाएगा यह बैक्राउंड यहाँ अर्म आपको और भी करेंड आपको बैक्राउंड मातलब ठीज करना है तो आप एड़ीट पर क्लिक करें जैसा कि आप चाहें और वह इसा कहीं पे भी जैसे मैं या पर आपको दिखाता हूं मैं इस इमेज को कहीं पर भी यूज कर सकता हूं इरेज एंड रिस्टोर में से आप जैसे आप रिस्टोर कर सकते हैं जैसे मुझे कोई पार्ट वापिस चाहिए था कि कोई पार्ट वापिस चाहिए तो गाइज मुझे इसे हम ब्रश के साइज को करके जैसे मुझे यह महादेव लिखा है वह डिजाइन वापिस वह लाइन वापिस चाहिए थी वाइज मैं इसे रिस्टोर भी कर सकता हूँ अगर आपको कोई पार्ट एरेज करना है तो आप वो भी कर सकते मुझे इसमें अभी कुछ रिस्टोर नहीं कर रहा है बर मैं आपको रिस्टोर करके दिखा देता हूँ जैसे मुझे इसका साइज और चाहिए था ऐसे ही आप डाउनलोड कर सकते हैं रिस्टोर भी कर सकते हैं जैसा आप चाहें अपनी मर्जी से और इ एकदम हो जाता है जैसा कि आप देख सकते हैं यह देखे गाइस मेरा इमेज विदीन सेकंड डाउनलोड हो गया एच्छे रेशियो में वह भी आपको बहुत ज्यादा मदद करेगी तो इसी वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले गाइस वीडियो को लाइक कर ना भूले और प्लीज ड्रॉप अ कमेंट गाइस थैंक यू